नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, यूएस की हमें पिछले छह सालों के अंदर आर्म्स सेल बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। ये लगभग पिछले सालों से अगर तुलना की जाए तो पाँच गुना बढ़ गई है और आगे भी इसी तरह चलती रहेगी। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, अप्रैल 2018 के अंदर इंडियन एयरफोर्स ने एक आरएफआई इश्यू की थी 114 Fighter Jet के लिए, जिसकी कॉस्ट 18 बिलियन डॉलर होनी थी। और इसके अंदर वही छह कंटेंडर थे जो पहले भी थे और इसे एमएमआरसीए भी बोला जाता है। और इस डील के तहत हमें 18 एयरक्राफ्ट फ्लाई अवे कंडीशन में खरीदने थे, बाकी छियानवे को India के अंदर ही स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत बनाया जाना था। लेकिन ये कोविड 19 की वजह से भी लेट हो गई और लॉकहीड मार्टिन जो यूएस की कंपनी है, इसने अपना F sixteen fighting Falcon block 70 हमें पेश किया। अभी एयर स्टाफ क्वालिटी रिक्वायरमेंट जो है वो फाइनलाइज्ड हो गई है इंडियन एयरफोर्स के इस प्रोग्राम के लिए और एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी का अभी भी वेट है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से। और इसके बाद दोस्तों एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जाएगा और उसके बाद में इसके अंदर रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल यानी कि आरएफपी इश्यू किया जाएगा। और दोस्तों इसकी चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर यूएस का Fighter Jet भी सिलेक्ट हो सकता है, क्योंकि पिछले कुछ सालों के अंदर पांच गुना सेल यूएस की हमें बढ़ी है डिफेंस के क्षेत्र के अंदर। पहले रशिया से हम सबसे ज्यादा वेपन सिस्टम खरीदते थे, ये शेयर 72 परसेंट था, जो 2015 से 19 के बीच में 56 परसेंट के ऊपर आ गया है। अभी दोस्तों यूएस की दो कंपनीज हमें Fighter Jet का ऑफर दे रही हैं, लॉकहीड मार्टिन और बोइंग। और लॉकहीड की बात करें तो इसने टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के साथ में जॉइंट प्रोडक्शन भी बनाया है, जिसके तहत F sixteen block seventeen India के अंदर ही बनाए जा सकेंगे। और इसके अलावा दोस्तों टाटा एडवांस सिस्टम का एक एग्रीमेंट बोइंग के साथ में भी है, जो इसने नवंबर 2015 के अंदर एक इंटीग्रेटेड सिस्टम स्पेशली एरोस्पेस और डिफेंस के लिए डेवलप करने के लिए साथ में ही काम करने का फैसला किया था। और अभी दोस्तों ये A H sixty four Apache attack helicopter की बॉडी भी बना रहे हैं और इसकी पहली बॉडी जून 2018 के अंदर डिलीवर की गई थी। और अभी दोस्तों एस जयशंकर जो हमारे विदेश मंत्री हैं, वे चाइना और यूएस के दोनों के एम्बेसडर रह चुके हैं और 2019 में जब दोबारा मोदी सरकार आई तो उन्हें विदेश मंत्री का पद दे दिया गया। और अब दोस्तों चूंकि वे अमेरिका के सारे सिस्टम को जानते हैं तो ये Deals बड़ी आसानी से हो सकती हैं। अभी दोस्तों यूएस के स्टेट डिपार्टमेंट के एक स्पोक्स पर्सन जिनका नाम मॉर्गन ओर्टेगस है, उन्होंने रिपोर्टर्स को एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि India के अंदर बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। अभी की करंट ट्रंप गवर्नमेंट के India के साथ रिलेशन बहुत ही गहरे हैं और अभी पिछले कुछ सालों के अंदर 18 बिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं और आगे भी अभी 10 बिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट मिल सकते हैं, जिससे हमारी सारी डिफेंस इंडस्ट्री बिज़ी रहने वाली है। और इस 18 बिलियन डॉलर की डील के अंदर 3 बिलियन डॉलर की deal 10 Boeing P eight I long range maritime patrol aircraft के लिए हुई थी और अभी उसके अलावा एक एडिशनल डील भी की गई है 1.1 बिलियन डॉलर के अंदर, जिसका अभी हमें इंतज़ार है, ये एयरक्राफ्ट हमें डिलीवर होने हैं। इसके अलावा हमने 4.1 बिलियन डॉलर के अंदर 10 बोइंग के C seventy Globemaster three heavy lift military aircraft को भी खरीदा था। 2015 के अंदर 3 बिलियन डॉलर के अंदर India ने 22 बोइंग के अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर की डील की थी और इसके अलावा 1.1 बिलियन डॉलर के अंदर 15 चिनूक हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर की डील की थी। और फॉलो ऑन ऑर्डर के रूप में हमने 11 और अपाचे और 6 चिनूक हेलीकॉप्टर को खरीदने के लिए चुना था। और इसके अलावा हमने नेवी के लिए 2.6 बिलियन डॉलर के अंदर लॉकहीड मार्टिन से 24 एंटी सबमरीन वारफेयर वाले Sikorsky M H sixty R Sea Hawk helicopter को भी खरीदने के लिए चुना है। और रेथियन के साथ में हमने वन बिलियन डॉलर की एक national advance surface to air missile system two को भी खरीदने के लिए चुना है, जो हमारे नेशनल कैपिटल रीजन दिल्ली को सुरक्षा देगा। इसके अलावा दोस्तों हमने सात सौ सैंतीस मिलियन डॉलर के अंदर 145 एम ट्रिपल सेवन होवित्जर को भी खरीदने के लिए चुना है बीएई सिस्टम से। और अभी दोस्तों जो आने वाली डील हो सकती है वो 12 जनरल एटॉमिक के एम क्यू नाइन रीपर या फिर प्रीडेटर बी ड्रोन्स को खरीदने के लिए हो सकती है। और ये भी दोस्तों माना जा रहा है कि टू बिलियन डॉलर के अंदर होगी। और इस डील को आगे भी बढ़ाया जा सकता है और इसके लिए इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स वाले वर्जन वाले भी इन ड्रोन्स को खरीदा जा सकता है। और दोस्तों इसके बाद India तीसरी कंट्री बन जाएगा जो कि नॉन नेटो स्टेट है और उसे यह ऑफर किया गया है। इससे पहले यूके और इटली को भी यही ऑफर दिया गया है। और दोस्तों आपको सही बात बताएं तो 2016 के बाद से ही यूएस ने India को अपना मेजर डिफेंस पार्टनर के रूप में रिकॉग्नाइजेशन दे दिया था और तभी से दोस्तों आर्म्स और बहुत सी टेक्नोलॉजी India को देने की बात हो रही है और तभी हमारी Deals भी यूएस के साथ होती रही हैं और अभी हमें नेटो एलाई ना होने के बावजूद उसी का दर्जा भी दिया जा रहा है। और दोस्तों हमने India और यूएस की two plus two ministerial dialogue भी शुरू किया है, जिसके अंदर हमने कॉमकैसा के ऊपर भी साइन किया है और उसके बाद हमें कम्युनिकेशन सिस्टम भी बहुत ज़्यादा मिले हैं जो कि हाईली सिक्योर होते हैं और इनके साथ में बहुत सी इंफॉर्मेशन भी मिलती है। और अभी जो तीसरा पैक्ट जिसके ऊपर हम साइन करेंगे उसके बाद दोस्तों हम भी कहीं भी कहीं की भी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, जैसे यूएस हासिल करता है और उसके बाद अपने दुश्मनों को नर्क में पहुंचाता है। तो ये भी आप फ्यूचर के अंदर देखेंगे। और इसके अलावा दोस्तों अभी उम्मीद लगाई जा रही है कि नवंबर के अंदर जो यूएस के अंदर चुनाव होने हैं उसमें डोनाल्ड ट्रंप ही जीत के आएंगे, ऐसा दावा किया जा रहा है। तो India का यूएस के साथ में रिलेशन और भी आगे बढ़ जाएगा और और भी बड़ी डिफेंस डील फ्यूचर के अंदर होंगी। तो ऐसे में कोई बड़ी बात नहीं होगी कि India एमएमआरसीए के तहत अगला Fighter Jet यूएस का ही चुन ले और इसके अंदर अगर एफ थर्टी फाइव को भी चुन लिया जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। धन्यवाद, जय हिंद।